Hello everyone, I'm Saket Bajpayee, Director of Prayaas Physics Classes, Dehradun. Welcome students, welcome to the eighth lecture of Laws of Motion. बच्चों, अभी तक हम लोगों ने फ्रिक्शन के बारे में काफी जानकारी हासिल कर रखी है। इस लेक्चर में हम लोग थोड़ी और प्रैक्टिस करेंगे and basically we will be dealing with block over block problems. तो चलिए शुरुआत करते हैं एक बड़े ही इंटरेस्टिंग सवाल से। सवाल है the coefficient of static friction between the penguin जिसका मास स्मॉल एम है and the bed shown is mu and the floor is smooth. What maximum horizontal force capital F can be applied on the bed of mass capital M so that penguin does not slide on the bed? तो बच्चों बेसिकली इस सवाल की रिक्वायरमेंट ये है कि जो पेंगुइन है ना वो बेड पर इस तरीके से बैठा हुआ है, तो पेंगुइन जो है वो इस बेड के साथ ऐसा लगे कि चिपक करके आगे जा रहा है, ऐसा ना हो कि बेड आगे बढ़ जाए और पेंगुइन वहीं का वहीं रह जाए, जिससे कोई स्लिपिंग हो between the bed and the penguin. ठीक है, तो हमें वो मैक्सिमम फोर्स हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में जो लग रहा है वो बताना है ऑन the bed. तो बच्चों मैं आपको बताता हूं कि ये सवाल किसके इक्विवेलेंट हो गया। एक्चुअली ये दो ब्लॉक के इक्विवेलेंट हो गया। आप ऊपर वाले ब्लॉक को मान सकते हैं कि ये पेंगुइन है जिसका मास स्मॉल एम है, और जो बेड है उसको आप मान सकते हैं कि उसका मास कैपिटल एम है, वो नीचे रखा हुआ ब्लॉक है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं बेड को पुश किया जा रहा है, इसका मतलब ये हो गया कि ये जो हमारे पास जो नीचे जो कैपिटल एम मास का ब्लॉक है इसको बेसिकली धक्का दिया जा रहा है। और अपने को क्या करना है, अपने को ये मेक श्योर करना है कि जो एफ है वो मैक्सिमम हो, सच that कि स्मॉल एम जो है वो कैपिटल एम के साथ ऐसा लगे कि, कि चिपक करके जा रहा है, वो स्मॉल एम जो है वो कैपिटल एम के रिस्पेक्ट में है ना स्लाइड ना करे, स्लिप ना करे। ठीक है, तो ये चीज आप प्रैक्टिकली भी सोच सकते हैं कि अगर मान लीजिए मैं इस नीचे वाले ब्लॉक को बहुत ज्यादा फोर्स से धक्का दूंगा तो क्या होगा, स्मॉल एम जो है वो इसके रिस्पेक्ट में स्लिप करने लगेगा। क्लियर है ये बात? तो हम लोग नहीं चाहते हैं कि there should be any slipping, ये हम लोग बिल्कुल भी नहीं चाहते हैं। ठीक है, तो चलिए मैं आपको पहले तो ये तरीका बताता हूं कि ऐसे सवालों को हम लोग कैसे अप्रोच करते हैं। ग्राउंड यहां पर जो दिया है वो बिल्कुल कैसा है, वो बिल्कुल फ्रिक्शनलेस है, स्मूथ है, है ना। तो आप देखिए कि ऐसे सवाल में आप क्या सोच सकते हैं कि अगर स्मॉल एम कैपिटल एम के विथ रिस्पेक्ट में है ना, रिस्पेक्ट में ये स्लिप नहीं कर रहा है, मतलब ऐसा लग रहा है कि ये चिपक करके जा रहा है, मतलब ऐसा लग रहा है कि इन दोनों के बीच में फेविकॉल का जोड़ है, है ना। तो ऐसा अपीयर हो रहा है कि ये कोई दो बॉडीज नहीं है, ये तो एक ही बॉडी है, है ना, जिसका मास कितना हम लोग कह सकते हैं, capital M plus small M.
और इसके ऊपर एक्सटर्नल फोर्स ये जैसे इंसान यहाँ पर लगा रहा है है ना, तो अगर आप इन दोनों को मिला करके देखेंगे तो इस सिस्टम पर एक्सटर्नल फोर्स सिर्फ और सिर्फ कौन लगा सकता है, ये इंसान लगा सकता है, है ना। तो हम लोग यहाँ पर बोल सकते हैं कि पूरे सिस्टम का एक्सेलरेशन कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा F max divided by total mass, जो कि हो जाएगा small m plus capital M. यही क्या हो जाएगा पूरे सिस्टम का एक्सेलरेशन। इसे मैं ए मैक्स बोल देता हूं क्योंकि जब हम लोग मैक्सिमम फोर्स लगाएंगे तब एक्सेलरेशन भी मैक्सिमम आएगा, ठीक है। अब बच्चों हम लोग बात करते हैं किसकी, अब हम लोग बात करेंगे सिर्फ और सिर्फ इस ऊपर वाले ब्लॉक की। मतलब कि अगर हम लोग ओरिजिनल डायग्राम में देखें तो हम लोग अब बात करने वाले हैं पेंगुइन की, ठीक है। तो मैं अब बस पेंगुइन को अपना सिस्टम मान रहा हूं या फिर इस स्मॉल एम वाले ब्लॉक को अपना सिस्टम मान रहा हूं, ठीक है। तो अब आप देखिए कि स्मॉल एम आगे काय को जा रहा है, कौन है जो इसे आगे ले जा रहा है। तो आप देखेंगे यहां पर कि बेसिकली स्मॉल एम जो है, है ना, ये जो स्मॉल एम मास का ब्लॉक था, इसको आगे ले जाने का काम फ्रिक्शन कर रहा है। बेड और पेंगुइन इनके बीच का जो फ्रिक्शन है वो कर रहा है, या फिर कैपिटल एम और स्मॉल एम इन दोनों के बीच में जो यहाँ पर फ्रिक्शन अवेलेबल है ना, वो एक्चुअली इस स्मॉल एम को आगे ले जाने का काम कर रहा है। कैपिटल एफ मैक्स ये स्मॉल एम को बच्चों नहीं ले जा रहा है, बिल्कुल भी नहीं ना। कैपिटल एफ जो है वो तो कैपिटल एम पर अप्लाई हो रहा है, स्मॉल एम पर नहीं अप्लाई हो रहा है। हाँ, इनडायरेक्टली आप जरूर कह सकते हैं, हाँ आपकी बात भी मैं समझ रहा हूं कि कैपिटल एफ नहीं होता तो स्मॉल एम आगे नहीं जाता, वो बात सही है। लेकिन अगर हम लोग फ्री बॉडी डायग्राम बना करके देखें तो स्मॉल एम पर कैपिटल एफ बिल्कुल भी फोर्स नहीं लगा रहा है। स्मॉल एम पर सिर्फ और सिर्फ फोर्स कौन लगा रहा है, फ्रिक्शन लगा रहा है, जो उसे आगे ले जा सकता है, है ना। तो इसका ये मतलब हो गया बच्चों कि कैपिटल एम जो है उसे तो कैपिटल एफ खींच रहा है, लेकिन स्मॉल एम किसके भरोसे चल रहा है, फ्रिक्शन के भरोसे चल रहा है। अब यहां पर जो फ्रिक्शन है इसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या हो सकती है, ये ध्यान दीजिएगा बच्चों कि यहां पर रिलेटिव स्लिपिंग नहीं हो रही है। अगर रिलेटिव स्लिपिंग नहीं हो रही है तो हम लोग जानते हैं कि फ्रिक्शन कौन सा एक्ट करेगा, स्टैटिक फ्रिक्शन। और स्टैटिक फ्रिक्शन भी जो है उसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या हो सकती है, वो हो सकती है एफ एस मैक्स, जिसको हम लोग एफ लिमिटिंग भी कहते हैं ना, लिमिटिंग फ्रिक्शन। तो ये जो स्मॉल एम है उसका एक्सेलरेशन मैक्सिमम कब होगा, जब फ्रिक्शन उसे मैक्सिमम मिले। तो हम लोग यहां पर क्या लिख सकते हैं, F limiting is equal to small m into A max, है ना, जो स्मॉल एम का मैक्सिमम एक्सेलरेशन उसे मैं ए मैक्स लिख रहा हूं। तो यहां से देखिए ए मैक्स कितना आ गया, एफ लिमिटिंग कितना हो जाएगा भाई। एफ लिमिटिंग के लिए हम लोग यहां पर आते हैं और देखते हैं कि भाई ये जो स्मॉल एम है इस पर फोर्स लग रहा है एक तो एम जी और एक ऊपर लग रहा है नॉर्मल, है ना, और साथ ही साथ एक तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में फोर्स आगे की तरफ एफ लग रहा है। तो हमें साफ दिख रहा है कि एन की वैल्यू कितनी है, एम जी है। बेसिकली ये वाला जो सरफेस है इसे कितने फोर्स से प्रेस किया जा रहा है वो मैटर करेगा, है ना, क्योंकि फ्रिक्शन अपने को इसी जगह की देखनी है। तो इस जगह को प्रेस किया जा रहा है बेसिकली mg से, तो नॉर्मल mg के बराबर आ गया है ना। तो हम लोग यहाँ पर क्या बोल देंगे कि फ्रिक्शन की जो मैक्सिमम वैल्यू है वो F लिमिटिंग है, और वो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा म्यू इंटू एन, है ना, या फिर बेटर कहें म्यू एस इंटू एन। तो यहाँ पर ए मैक्स कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा म्यू इंटू एन हो जाएगा एम जी के बराबर, और उसको डिवाइड कर देंगे एम से, तो यहाँ से ए मैक्स बराबर आ गया म्यू इंटू जी। इसका मतलब क्या हो गया बच्चों, ए मैक्स की वैल्यू निकाल ली हम लोगों ने म्यू इंटू जी, मतलब कि स्मॉल एम जो है ना वो तो सिर्फ डिपेंड कर रहा था किसके ऊपर, उसका एक्सेलरेशन किस पे डिपेंड कर रहा था, फ्रिक्शन के ऊपर, और फ्रिक्शन की वैल्यू जब मैक्सिमम होगी तो एक्सेलरेशन भी मैक्सिमम होगा। तो छोटे वाले ब्लॉक का मैक्सिमम एक्सेलरेशन पॉसिबल है म्यू इंटू जी, और पूरे के पूरे सिस्टम को अगर हम लोग देखें तो उसका मैक्सिमम एक्सेलरेशन कितना पॉसिबल है, F max upon M plus M, है ना। तो हम लोग ये समझ रहे हैं कि जब ये दोनों एक्सेलरेशन तो एक ही होंगे ना, क्योंकि स्मॉल एम और कैपिटल एम साथ में जा रहे हैं, तो जो पूरे सिस्टम का मैं मैक्सिमम एक्सेलरेशन बोल रहा हूं वो क्या होता है, वो स्मॉल एम का भी मैक्सिमम एक्सेलरेशन हो जाएगा। तो हम लोग यहाँ पर क्या बोल देंगे, F max upon small M plus capital M is equal to mu into G, है ना। तो यहाँ लिख देते हैं F max upon M plus capital M is equal to mu into G. तो यहाँ से देखिए अपने पास क्या आ जाएगा, एफ मैक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये आ जाएगी mu into small M plus capital M into G. तो बच्चों इस एफ मैक्स का सिग्निफिकेंस क्या है, इस एफ मैक्स का सिग्निफिकेंस ये है कि ये वो मैक्सिमम फोर्स है जिसको जब हम लोग अप्लाई करेंगे किस पर, बड़े वाले ब्लॉक पर, है ना, कैपिटल एम मास वाले ब्लॉक पर, तो, तो भी क्या होगा, स्मॉल एम इसके साथ चलेगा। एफ मैक्स को अगर मैं और बढ़ाऊंगा तो क्या हो जाएगा, है ना, इस वैल्यू से भी ज्यादा अगर मैं इस एफ को रख दूं तो क्या हो जाएगा। तो ऐसा नहीं है कि कैपिटल एम का एक्सेलरेशन और नहीं बढ़ेगा, बिल्कुल बढ़ेगा, है ना, कैपिटल एम का एक्सेलरेशन बढ़ जाएगा, लेकिन स्मॉल एम का एक्सेलरेशन और नहीं बढ़ सकता है, और वो सिंपली क्या करेगा, कैपिटल एम के साथ स्लिप करेगा, है ना। There will be a relative slipping between small M and capital M. Capital M तो एक्सेलरेट करता ही जा सकता है और ज्यादा एक्सेलरेट कर जाएगा, जैसे जैसे आप कैपिटल एफ को और बढ़ाएंगे कैपिटल एम और एक्सेलरेट करता जाएगा, लेकिन स्मॉल एम और ज्यादा फर्दर एक्सेलरेट नहीं कर सकता है। क्लियर है ये बात? चलिए बच्चों तो नेक्स्ट सवाल देखते हैं। अगला सवाल है, a 2 kg block is placed on a 4 kg block and both are placed on a smooth horizontal surface. The coefficient of friction between the blocks is 0.2. Find the acceleration of the two blocks if a horizontal force of 12 Newton is applied to, पहला पार्ट है द अपर ब्लॉक और दूसरा पार्ट है द लोअर ब्लॉक। तो चलिए जो यहाँ पर डायग्राम दिया है उसमें हम लोग एक काम करते हैं, जैसा पहले पार्ट में दिया है वो दिखा देते हैं ना। पहले पार्ट में बोला है कि ऊपर वाले ब्लॉक पर 12 न्यूटन का फोर्स लग रहा है, तो मैं यहाँ पर पार्ट ए यहाँ पर डिनोट कर देता हूँ और 2 केजी वाले ब्लॉक पर दिखा देता हूँ कि 12 न्यूटन का फोर्स लग रहा है। ठीक है, तो बच्चों मैं आपको अब तरीका सिखाने वाला हूँ कि कैसे इस तरीके के सवालों को सॉल्व करते हैं। सबसे पहले आप ये मान लिया करिए जो फ्रिक्शन चाहता है। फ्रिक्शन क्या चाहता है? फ्रिक्शन बेसिकली बच्चों ये चाहता है कि जब 2 केजी के ब्लॉक को 12 न्यूटन का फोर्स आगे खींच करके ले जाना चाह रहा है, तो यहाँ पर जो उपलब्ध फ्रिक्शन है वो यही चाहेगा कि बेचारा 4 केजी जो है वो यहाँ पर रुका ना रह जाए, है ना। वो चाहेगा कि भाई 4 केजी तुम भी मेरे साथ चलो। काय को ऐसा बोलेगा फ्रिक्शन? क्योंकि फ्रिक्शन को एक चीज बिल्कुल पसंद नहीं है और वो है रिलेटिव स्लिपिंग। तो अगर फ्रिक्शन 4 केजी को आगे नहीं ले जाएगा तो इस बेचारे 4 केजी का कौन है, कौन इसको आगे ले जाएगा, है ना। तो ये जो फ्रिक्शन है यही मेक श्योर करना चाहता है, है ना। अगेन मैं कह रहा हूं चाहता है कि 4 केजी वाला ब्लॉक भी इसके साथ आगे जाए। अब देखते हैं कि वो सफल हो पाता है कि नहीं हो पाता है। तो ऐसे सवालों को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आप एक काम करिए, पूरे को सिस्टम मान लीजिए और वो करके देखते हैं जो फ्रिक्शन चाहता है। फ्रिक्शन क्या चाहता है कि दोनों साथ में जाएं। तो let us से कि दोनों साथ में जा रहे हैं, तो उस केस में सिस्टम का एक्सेलरेशन कितना आ जाएगा, टोटल फोर्स एक्सटर्नल 12 हो गया डिवाइडेड बाय टोटल मास 6 हो गया, तो ये आ गया 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, है ना। ये हम लोगों ने एज्यूम करा है। अब देखते हैं बच्चों कि ये जो 4 केजी का ब्लॉक है ये तो पूरा का पूरा किसके भरोसे आगे जाएगा, यहाँ पर जो उपलब्ध फ्रिक्शन है उसके भरोसे आगे जाएगा ना। तो क्या यहाँ पर जो उपलब्ध फ्रिक्शन है वो सफिशिएंट है कि इस इसे 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का एक्सेलरेशन प्रोवाइड कर सके? क्योंकि ये जो 4 केजी का ब्लॉक है उसके ऊपर डायरेक्टली 12 न्यूटन नहीं लग रहा है, है ना। 2 केजी वाला तो मस्त है, उस पर तो डायरेक्टली 12 न्यूटन का फोर्स लग रहा है, लेकिन ये 4 केजी वाला जो है इस पर डायरेक्टली 12 न्यूटन नहीं लग रहा, वो तो बेचारा फ्रिक्शन के ऊपर डिपेंड कर रहा है। तो एक काम करते हैं, ये देखते हैं कि ये जो 4 केजी वाला ब्लॉक है ना, इस पर मैक्सिमम फ्रिक्शनल फोर्स कितना लग सकता है। तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर 4 केजी वाले ब्लॉक का फ्री बॉडी डायग्राम बना देता हूँ। तो अब देखिए कि यहाँ पर है ना 4 और 2 के बीच में जो नॉर्मल रिएक्शन है वो कितना है। तो आप देखेंगे कि 2 केजी वाला ब्लॉक, उस पर फोर्स लग रहा है नीचे की तरफ कितना, उस पर नीचे की तरफ फोर्स लग रहा है 20, तो ऊपर कितना लगेगा एन, जो कि 20 होना पड़ेगा, है ना। तो इसका मतलब कि 2 केजी वाले ब्लॉक पर 4 केजी वाला ब्लॉक ऊपर की तरफ 20 न्यूटन से धक्का लगा रहा है। तो 2 केजी वाला ब्लॉक भी 4 केजी पर क्या लगाएगा, ऊपर से एक धक्का लगाएगा नीचे की तरफ, जिसको हम लोग नॉर्मल रिएक्शन बोलते हैं, जो कि 20 न्यूटन हो जाएगा, है ना। तो ये रहा नॉर्मल रिएक्शन। तो बच्चों हमारे को ये समझ में आ रहा है कि अगर हमें 4 केजी वाले ब्लॉक पर फ्रिक्शन देखना है तो अपने को नॉर्मल रिएक्शन कौन सा देखना होगा, किस जगह का, 2 और 4 वाली जगह का। ऐसा नहीं कि आप गलती से 4 केजी और ग्राउंड के बीच का नॉर्मल रिएक्शन देख ले। यहां पर नॉर्मल रिएक्शन ऑब्वियसली कितना आ जाएगा, 60 न्यूटन आ जाएगा, लेकिन वो हमें नहीं देखना है क्योंकि यहां फ्रिक्शन नहीं है, फ्रिक्शन तो यहां पर है। क्लियर है बात? तो इसीलिए मैंने नॉर्मल कहां पर का देखा, मैंने नॉर्मल देखा 2 और 4 के बीच का।
तो आप देख पा रहे हैं कि नॉर्मल अगर 20 है तो मैक्सिमम फ्रिक्शन कितना इसे मिल सकता है? मैक्सिमम जो फ्रिक्शन इसे मिल सकता है उसे मैं एफ मैक्स बोल देता हूं, वो हो जाएगा म्यू इंटू एन। अब म्यू कितना दिया है? म्यू दिया है देखिए अपने को 0.2, तो मैं यहाँ एफ मैक्स की वैल्यू कितनी लिख दूं? 0.2 मतलब two by ten multiplied by normal, और नॉर्मल आ रहा था 20, तो ये कितना हो गया, 0 से 0 चला गया, तो ये टू टू ज़ा फोर हो गया। तो बेसिकली मैक्सिमम फोर्स इस 4 केजी के ब्लॉक को कितना मिल सकता है फ्रिक्शन के फॉर्म में, वो है 4 न्यूटन। तो अरे यहां तो गड़बड़ आ गया, ये जो 4 केजी का ब्लॉक है उसका ए मैक्स कितना पॉसिबल आ रहा है, फोर अपॉन फोर मतलब 1 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। लेकिन हमने क्या देखा था, हमने ये देखा कि अगर दोनों को साथ चलना है तो 4 केजी वाले का एक्सेलरेशन भी कितना आना चाहिए था, 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। इसका मतलब जो हमने एज्यूम करा था वो क्या है, बिल्कुल गलत है। तो हमने जो एज्यूम करा था वो सब मिटा दीजिए, है ना। हमने जो एज्यूम करा था वो गड़बड़ हो गया, गड़बड़ हो गया तो इसका मतलब जवाब भी आ गया। क्यों? क्योंकि हमें ये समझ में आ गया कि अगर 4 केजी वाला इसके साथ चिपक करके नहीं रह सकता है तो बस बहुत सिंपल हो गया। अब इसका मतलब यही हो गया कि यहाँ पर स्लिपिंग होगी, है ना। तो अगर स्लिपिंग होगी तब तो और इजी होगी कैलकुलेशन। कैसे? तो आप 2 केजी वाले का फ्री बॉडी डायग्राम बनाइए, आगे लग रहा है 12 और यहाँ पर स्लिपिंग हो रही है। स्लिपिंग अगर हो रही है तो 2 केजी 4 केजी वाले पर फोर्स लगाएगा कितना, काइनेटिक फ्रिक्शन, है ना। और जब सवाल में सिर्फ एक म्यू दिया हो बच्चों, ध्यान से सुनिएगा, अगर सिर्फ एक म्यू दिया हो इसका मतलब वही स्टैटिक है और वही काइनेटिक भी है, ठीक है। तो इसका मतलब ये हो गया कि 2 केजी वाला 4 केजी पर आगे की तरफ फोर्स लगाएगा तो बदले में 4 केजी वाला 2 केजी पर पीछे की तरफ फोर्स लगाएगा। और कितना फोर्स लगाएगा इस पर पीछे की तरफ, म्यू इंटू एन। म्यू है 0.2 और एन है कितना, 20, तो फोर्स आ गया 4। तो इसका मतलब एक्सेलरेशन ऑफ 2 केजी वाला ब्लॉक वो कितना हो जाएगा, 12 माइनस 4 8 न्यूटन फोर्स हो गया, तो 8 अपॉन 2 मतलब 4 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। और एक्सेलरेशन ऑफ 4 केजी वाला ब्लॉक वो कितना आ गया, वो हो गया भाई इसके ऊपर फ्रिक्शन कितना लग रहा है 4 न्यूटन, तो उसको डिवाइड कर देंगे इसके मास से जो कि 4 है, तो ये हो गया 1 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो I hope बच्चों कि आपको तरीका समझ में आया कैसे करना है ना। और मैंने मिटाया था लेकिन आपको नहीं मिटाना है, आपको वो सिक्योर रखना है, है ना। वो एक तरीका है जिस तरीके से हम लोग आगे बढ़ते हैं कि पहले हम लोग एज्यूम करेंगे और फिर हम लोग लिख देंगे कि अच्छा आर एजम्पशन वाज रॉन्ग, और फिर हम लोग आगे बढ़ जाएंगे कंक्लूजन पे। किस कंक्लूजन पे? कि हमारा एजम्पशन गलत आया और इसका मतलब ये हो गया कि दोनों ब्लॉक्स के बीच में स्लिपिंग हो रही है, है ना। तो चलिए अब आ जाते हैं सवाल के सेकंड पार्ट में, जिसमें अब हमें फोर्स, वही वाला फोर्स जो है 12 न्यूटन वाला, वो नीचे वाले ब्लॉक पर लगाना है ना, 4 केजी वाले पर लगाना है।
तो इस पर लगा देते हैं 12 न्यूटन का फोर्स। तो अब सवाल को अप्रोच करने का तरीका वही है कि पहले इसे मान लेंगे क्या, सिस्टम। तो हम लोगों ने काफी कैलकुलेशन कर रखी है, हम लोगों ने ये देख रखा है कि अगर दोनों को साथ चलना है तो एक्सेलरेशन कितना आना चाहिए, 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का, है ना, दोनों का 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर एक्सेलरेशन आना चाहिए। अब एक बार चेक करते हैं कि क्या ये जो 2 केजी का ब्लॉक है ये 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर से आगे बढ़ सकता है। तो चलिए देखते हैं। हम लोगों ने ये देखा था कि यहाँ पर मैक्सिमम फ्रिक्शन, इस बार क्या होगा, 4 केजी वाला ब्लॉक जो है वो फ्रिक्शन फोर्स लगाएगा 2 केजी वाले पर आगे की तरफ, क्योंकि 2 केजी वाला ब्लॉक जो है वो तो यहीं रह जाता अगर इस पर फ्रिक्शन नहीं लगता, 4 केजी वाला तो आगे निकल जाता। तो 4 केजी वाला ब्लॉक चाहेगा कि 2 केजी उसके साथ आगे चले, तो इसीलिए 4 केजी वाला ब्लॉक 2 केजी पर फ्रिक्शन फोर्स आगे लगाएगा। तो एक बार चेक करते हैं कि ये 2 केजी वाले ब्लॉक पर, है ना, फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू कितनी लग सकती है। तो एफ मैक्स जो है वो कितना हो जाएगा, mu which is 0.2 into normal which is 20, तो ये आ गया 4 न्यूटन। तो 4 न्यूटन आ गया, इसका मतलब ए मैक्स कितना पॉसिबल है इसका, 4 upon two which is equal to 2 metre per second square. इसका मतलब ये हो गया कि बिल्कुल इस बार दोनों साथ में जाएंगे। क्यों? क्योंकि 12 न्यूटन अगर फोर्स लग रहा है तो मैंने माना कि जो फ्रिक्शन चाहता है अगर वो हो जाए, है ना, तो उसके लिए क्या रिक्वायर्ड है कि दोनों का acceleration 2 metre per second square हो। और मैंने ये देखा कि अच्छा 2 केजी वाले ब्लॉक पर फ्रिक्शन फोर्स जो है वो 2 metre per second square acceleration supply करवा सकता है, है ना, क्योंकि फ्रिक्शन फोर्स की मैक्सिमम वैल्यू 4 न्यूटन है, है ना। तो 4 न्यूटन अगर है मैक्सिमम वैल्यू तो इसका acceleration 2 metre per second square तो हो ही सकता है। तो ये लेकिन हम लोगों ने देखा कि बिल्कुल ये वर्ज पर है, है ना, इससे ज्यादा फोर्स अगर हम लोग लगाते 4 केजी वाले ब्लॉक पर तो 2 केजी वाला ब्लॉक फिर इसके साथ आगे नहीं जा सकता था, क्योंकि हमने देखा कि 12 न्यूटन जो फोर्स है वो फोर्स जब लग रहा है तो जो एक्सेलरेशन आ रहा है वो बेसिकली 2 केजी वाले ब्लॉक का भी क्या बन गया, मैक्सिमम पॉसिबल एक्सेलरेशन। तो हमारा फाइनल आंसर क्या हो जाएगा कि दोनों का एक्सेलरेशन होगा कितना, 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। चलिए बच्चों, तो नेक्स्ट सवाल देखते हैं। सवाल है find the maximum value of capital F for which the blocks move together. तो इस बार अपने को ये दिया हुआ है कि 5 और 10 केजी के ब्लॉक्स हैं और 10 केजी और ग्राउंड के बीच में फ्रिक्शन कोएफिशिएंट 0.2 है और 5 केजी और 10 केजी के बीच में फ्रिक्शन कोएफिशिएंट 0.5 है। अपने को बताना है कि एफ की मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी सच that ये पूरा का पूरा सिस्टम एक तरीके से साथ में आगे बढ़े। तो देखिए बच्चों, 5 केजी वाले ब्लॉक पर मेरी निगाहें हैं। क्यों ऐसा? क्योंकि 5 केजी वाले ब्लॉक को ये कैपिटल एफ नहीं खींच रहा है, इस बेचारे को तो खींच रहा है कौन, फ्रिक्शन, है ना। 10 केजी वाले पर लग रहा है डायरेक्टली ये कैपिटल एफ फोर्स, जिसकी वजह से वो आगे जाना चाह रहा है। और 10 केजी वाला ब्लॉक क्या चाहेगा कि भाई 5 केजी तुम भी मेरे साथ चलो। क्यों? क्योंकि यहाँ पर फ्रिक्शन है, जिसको ये बात बिल्कुल पसंद नहीं होती कि रिलेटिव स्लिपिंग हो। तो उसका एक ही तरीका है कि 10 केजी 5 केजी को आगे खींच के ले जाए। तो बेसिकली फ्रिक्शन जो है वो 5 केजी को आगे ले जाएगा। अब चलिए हम लोग देखते हैं कि 5 केजी वाले ब्लॉक पर मैक्सिमम फ्रिक्शन फोर्स कितना लग सकता है। तो यहाँ पर उपलब्ध नॉर्मल रिएक्शन कितना होगा, 50 न्यूटन, है ना। यहाँ पर जो नॉर्मल रिएक्शन है इस 5 और 10 के बीच में वो तो कितना है, 50 न्यूटन है, है ना, क्योंकि 50 ये mg हो गया, नॉर्मल को होना पड़ेगा 50। तो हम लोग बोल सकते हैं कि यहाँ पर जो F max है, है ना, तो ये जो F max है वो कितना हो जाएगा, म्यू इंटू एन, म्यू है 0.5 और नॉर्मल कितना है 50, तो ये बेसिकली कितना हो गया, ये हो गया 25 न्यूटन। क्लियर है बात? तो इसका मतलब एक्सेलरेशन की मैक्सिमम वैल्यू क्या पॉसिबल है 5 केजी की, वो हो जाएगी 25 upon 5 which is 5 metre per second square. Clear है? तो अपने को ये समझ में आ रहा है कि पूरा सिस्टम जो है वो मैक्सिमम कितने एक्सेलरेशन से आगे बढ़ सकता है, 5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, क्योंकि 5 केजी वाला 5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर को एक्सीड नहीं कर सकता है। तो अब देखते हैं कि 10 और 5 को अगर मैं इकट्ठे देखूं, है ना, मैं मान लूं कि ये एक सिस्टम है, तो अगर सिस्टम मान लूंगा तो इस पर आगे लग रहा है कितना, कैपिटल एफ, पीछे एक्सटर्नल फोर्स, यहां पर जो ग्राउंड है ना वो भी इस पर फ्रिक्शन फोर्स लगाएगी, राइट। तो वो कितना लगाएगी, म्यू है 0.2 और इस जगह का नॉर्मल रिएक्शन हो जाएगा 10 प्लस 5 15, 15 इंटू जी 150, है ना, 150 न्यूटन यहाँ का नॉर्मल रिएक्शन हो जाएगा इस जगह का। तो ओवरऑल पीछे की तरफ फोर्स कितना हो गया, पीछे की तरफ फोर्स हो गया देखिए 15 टू द 30 न्यूटन, है ना। तो बेसिकली पीछे की तरफ लग रहा है 30 न्यूटन, आगे की तरफ लग रहा है एफ, और टोटल मास हो गया 15 केजी। अच्छा, आप एक चीज ध्यान दीजिए, मैंने बीच वाला 5 और 10 के बीच का फ्रिक्शन क्यों नहीं लिया, वो इसलिए क्योंकि वो तो इंटरनल फोर्स हो गया ना। अब तो मैं ऐसे देख रहा हूं कि मेरे को पूरा का पूरा 10 और 5 एक सिस्टम की तरह अपीयर हो रहा है, तो आगे की तरफ फोर्स लग रहा है पीछे की तरफ 30, तो मैं लिख सकता हूं F minus thirty is equal to mass into acceleration. अब पूरे सिस्टम का मैक्सिमम एक्सेलरेशन कितना पॉसिबल है, वो है 5, तो मैं यहां लिख दूंगा 15 इंटू 5। तो यहां से देखिए मेरे पास क्या आ जाएगा, मेरे पास आ जाएगा capital F is equal to 75 plus 30 which is 105 newton, है ना। तो इतना फोर्स अगर हम लोग लगाएंगे तो क्या होगा, तो सिस्टम जो है एक मतलब कि 10 और 5 दोनों एक सिस्टम की तरह आगे जाएंगे, है ना। 10 और 5 के बीच में कोई भी रिलेटिव स्लिपिंग नहीं होगी, तो यही हमारा आंसर है। चलिए बच्चों, तो नेक्स्ट सवाल देखते हैं। अगला सवाल है, the friction coefficient between the two blocks shown in figure is mu but the floor is smooth. पहला पार्ट इस सवाल का, what maximum horizontal force can be applied without disturbing the equilibrium of the system. और सेकंड पार्ट है, suppose the horizontal force applied is double of that found in part A, Find the acceleration of the two masses. तो देखिए बच्चों, सवाल को पहले हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। अपने को दिया है कि the friction coefficient between the two blocks है ना, मतलब कि इन दोनों ब्लॉक्स के बीच में फ्रिक्शन है, है ना, और उसका कोएफिशिएंट कितना है, म्यू है। लेकिन फ्लोर स्मूथ है, मतलब कैपिटल एम और फ्लोर के बीच में कोई भी फ्रिक्शन नहीं एग्जिस्ट करता है, ठीक है ना। अब बोला गया है कि मैक्सिमम हॉरिजॉन्टल फोर्स, ये जो कैपिटल एफ दिखाया गया है यही है मैक्सिमम हॉरिजॉन्टल फोर्स जो लगाने पर भी ये सिस्टम का इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब ना हो। मतलब शुरुआत में ये जो सिस्टम है ये रुका हुआ था, अब कैपिटल एफ कितना लगाएँ, है ना, सच that कि ये जो दोनों ब्लॉक्स हैं अभी भी क्या करें, रुके ही रहे, ठीक है। तो बच्चों आप एक चीज देख पा रहे हो कि ये एक स्ट्रिंग है, एक धागा है जो कनेक्टेड है बेसिकली स्मॉल एम से कैपिटल एम तक। तो ये कंप्लीट एक स्ट्रिंग है, तो इसका मतलब टेंशन हर जगह क्या रहेगा, सेम रहेगा, है ना। तो हम लोग यहाँ पर बोल सकते हैं कि अगर मैं स्मॉल एम का फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊं, है ना, स्मॉल एम का, तो मैं क्या लिख दूंगा यहाँ पर, कौन कौन से फोर्सेस शो करूंगा, एक तो राइट की तरफ टी और एक तो लेफ्ट की तरफ कैपिटल एफ, है ना, और कौन सा फोर्स शो करूंगा। आप ऐसे सोचिए बच्चों कि अगर फ्रिक्शन ना होता तो क्या होता, अगर फ्रिक्शन नहीं होता तो हम लोग स्मॉल एम को खींच रहे होते कैपिटल एफ फोर्स एक्सटर्नली, तो स्मॉल एम टुवर्ड्स लेफ्ट जाता, कैपिटल एम टुवर्ड्स राइट जाता, यही तो होता। लेकिन स्मॉल एम जो है उसको रुके रहना है, तो वो क्यों रुका रहेगा, क्योंकि फ्रिक्शन भी इस पर लगेगा टुवर्ड्स राइट। I hope आप मेरा तरीका समझ पा रहे होंगे। मैंने क्या सोचा कि फ्रिक्शन ना होता तो क्या होता, फिर मैंने समझा कि अच्छा फ्रिक्शन का रोल क्या है। तो मैं क्या इक्वेशन लिखूंगा, capital F is equal to capital T plus small F. Clear हुई ये बात। अब दूसरी इक्वेशन में किसके लिए बनाऊंगा, दूसरी इक्वेशन में बनाऊंगा कैपिटल एम के लिए, है ना, इस ब्लॉक के लिए। तो अगर मैं इस ब्लॉक का, कैपिटल एम वाले ब्लॉक का फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊं, है ना, तो मैं क्या लिखूंगा, इस पर भी टेंशन टुवर्ड्स राइट लग रहा है इसे खींचने वाला, है ना, लेकिन इसे कौन रोक के रखा होगा, एक ही उपाय है स्मॉल एफ, है ना, फ्रिक्शन इस तरफ रोक करके रखा होगा। तो मैं क्या लिख सकता हूं, small F is equal to capital T. अब देखिए बच्चों, सवाल में हमसे पूछा गया है मैक्सिमम हॉरिजॉन्टल फोर्स, है ना, मतलब कि अपने को कैपिटल एफ को क्या करना है, मैक्सिमाइज करना है, और अपने पास दो रिलेशंस आ गए ना, capital F is equal to capital T plus small F. तो एक काम करते हैं, कैपिटल एफ बराबर capital T plus small F में मैं यहाँ पर टी की वैल्यू को यहाँ पुट कर देता हूँ। टी की वैल्यू कितनी है, स्मॉल एफ, तो कैपिटल एफ बेसिकली आ गया टू टाइम्स स्मॉल एफ। अब मुझे अगर कैपिटल एफ को मैक्सिमाइज करना है तो मुझे इसका मतलब कि स्मॉल एफ को भी मैक्सिमाइज करना होगा। अब स्मॉल एफ की मैक्सिमम वैल्यू क्या हो सकती है, ये हो सकती है two times F static maximum. Clear हुई ये बात। तो यहां पर देखिए, यहां पर मेरे को समझ में आ रहा है कि मैक्सिमम फ्रिक्शन कितना लग सकता है, वो लग सकता है म्यू मल्टीप्लाइड बाय एन, और एन यहां पर कितना हो जाएगा इस जगह पर, तो इस जगह पर आप देखिए कि स्मॉल एम इसे प्रेस कर रहा है कितने फोर्स से, एम जी से, है ना, क्योंकि, अ, यहां पर इसे अर्थ खींच रही है mg से, लेकिन ये जो कैपिटल एम का जो टॉप सरफेस है वो उसे नीचे जाने नहीं दे रहा है क्योंकि वो ऊपर लगा रहा है धक्का कैपिटल एन का। तो capital N is equal to M G, इसीलिए हम लोग यहाँ पर बोल सकते हैं कि जो नॉर्मल रिएक्शन होगा वो बेसिकली कितना होगा, एम जी के बराबर। So I can write mu N is equal to mu into M G. Clear है ये बात? तो आइए यहाँ पर आते हैं और लिख देते हैं कितना, two times mu into small M into G, है ना। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, एफ की मैक्सिमम वैल्यू क्या हो जाएगी, twice of mu into small M into G. Alright, तो ये हो गया बच्चों हमारे फर्स्ट पार्ट का जवाब। तो बच्चों देखिए सेकंड पार्ट में क्या बोला है कि अगर मान लेते हैं कि horizontal force applied is double of that found in part A, और हम लोगों ने पार्ट ए में निकाला था कैपिटल एफ की वैल्यू कितनी आई थी, टू म्यू एम जी। तो अब कैपिटल एफ को कितना कर देना है, इसका डबल, मतलब four mu small M into G, है ना। अब कैपिटल एफ की वैल्यू इतनी हो गई, तो ये तो पक्की बात है ना कि अब स्लिपिंग होगी, क्योंकि जब इसका आधा फोर्स लग रहा था तब स्लिपिंग नहीं हो रही थी, अब इसका डबल फोर्स हो गया तब तो स्लिपिंग होनी ही है। तो अपने को ये समझ में आ रहा है कि इस बार जो है काइनेटिक फ्रिक्शन का रूल आएगा, क्योंकि बच्चों अपने को सवाल में सिर्फ एक ही म्यू दे रखा है। एक म्यू का मतलब coefficient of limiting static friction भी यही है और कोएफिशिएंट ऑफ काइनेटिक फ्रिक्शन भी यही है, ठीक है ना। तो चलिए अब फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं। तो यहां पर मैं सबसे पहले स्मॉल एम का फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊंगा। इधर दिखा दूंगा टेंशन टी, इधर दिखा दूंगा कैपिटल एफ जो कि कितना है four mu small M into G, है ना। और अब काइनेटिक फ्रिक्शन लग रहा है, काइनेटिक फ्रिक्शन जो है उसका डायरेक्शन कैसे सोचे, तो आप समझ पा रहे हैं ना कि ये जो कैपिटल एम है वो टुवर्ड्स राइट जाएगा, स्मॉल एम टुवर्ड्स लेफ्ट जाएगा। तो कैपिटल एम क्या चाह रहा है, कैपिटल एम चाह रहा है कि स्मॉल एम जो है वो रुका रहे, वो तो वही चाह रहा है। तो इसीलिए स्मॉल एम पर फ्रिक्शन लगेगा इधर और कैपिटल एम पर फ्रिक्शन लगेगा इधर। क्लियर हुई ये बात? तो ये हम लोग सोच सकते हैं कि फ्रिक्शन हमेशा चाहता है कि रिलेटिव मोशन ना हो, तो इसीलिए मैं स्मॉल एम पर फ्रिक्शन दिखा दूंगा पीछे की तरफ, है ना, और उसकी वैल्यू भी फिक्स है, वो कितनी हो जाएगी, वो हो जाएगी mu into M into G, क्योंकि इस जगह पर नॉर्मल रिएक्शन कितना है, नॉर्मल रिएक्शन है small M into G. Clear हुई ये बात? तो इसीलिए मैंने यहाँ पर फ्रिक्शन की वैल्यू कितनी लिख दी, फ्रिक्शन की वैल्यू मैंने लिख दी mu into small M into G. तो अब हम लोग क्या बोल सकते हैं कि लेटर से कि इस तरीके के फोर्सेस लग रहे हैं तो स्मॉल एम का एक्सेलरेशन लेटर से कि स्मॉल ए हो गया टुवर्ड्स लेफ्ट। तो क्या लिखेंगे equation, four mu M G minus T minus mu M G is equal to small M into A, है ना। तो यहां से देखिए अपने पास एक इक्वेशन तो आ गई, क्लियर है ना। अब इसका हम लोग इस्तेमाल करेंगे अभी, पर चलिए सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, जो नीचे कैपिटल एम मास का ब्लॉक है ना, इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं। तो जब इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे तो आप देखिए क्या कौन कौन से फोर्सेस हम लोग यहाँ पर शो करेंगे। हमें शो करना होगा एक तो टेंशन इधर टी, है ना, साथ ही साथ एक फ्रिक्शन इधर लगेगा एफ, है ना, ये टेंशन टी और ये फ्रिक्शन एफ, यही तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में इस पे फोर्सेस है, राइट। तो इनकी बदौलत इसका एक्सेलरेशन हो जाएगा टुवर्ड्स राइट सेम मैग्नीट्यूड का। कंस्ट्रेंट मोशन है, है ना, जितने एक्सेलरेशन के मैग्नीट्यूड से स्मॉल एम लेफ्ट की तरफ जा रहा है उतने ही एक्सेलरेशन के मैग्नीट्यूड से कैपिटल एम को राइट की तरफ जाना पड़ेगा। तो हम लोग इसके लिए क्या इक्वेशन लिख सकते हैं? I think we can write T minus small F, है ना। स्मॉल एफ की वैल्यू भर देते हैं। स्मॉल एफ की वैल्यू कितनी हो जाएगी? वो हो जाएगी mu into M into G is equal to इसका मास है कैपिटल एम, ध्यान दीजिएगा ये कैपिटल एम है ना, तो capital M into small A है ना। तो यहाँ पर मैं क्या लिख दूंगा, अगली, ये हमारी अगली इक्वेशन है ना, T minus mu M G equal to capital M into A, और इसको बंद कर देते हैं डब्बे में। तो ये हो गई हमारी दूसरी इक्वेशन। तो बेसिकली अपने को निकालना क्या था, अपने को निकालना था एक्सेलरेशन। तो एक्सेलरेशन निकालने के लिए क्या करें, इस पहली इक्वेशन में दूसरी इक्वेशन को ऐड कर देते हैं, तो उससे टी गायब हो जाएगा। तो क्या बच जाएगा, फोर माइनस टू मतलब two mu M into G is equal to क्या आ जाएगा, small M plus capital M into A, है ना। तो यहां से देखिए अपने पास एक्सेलरेशन कितना आ जाएगा, एक्सेलरेशन सिंपली आ जाएगा two mu small M into G upon small M plus capital M, और बच्चों यही हो जाएगा हमारा final answer of the second part. Alright, चलिए बच्चों तो नेक्स्ट सवाल देखते हैं। अगला सवाल है find the accelerations A one, A two and A three of the three blocks shown if a horizontal force of ten newton is applied on, और तीन पार्ट्स है ना, तो चलिए एक एक करके हम लोग तीनों पार्ट को निपटाएंगे। पहला पार्ट में है टू के जी ब्लॉक, मतलब कि टू के जी के ब्लॉक पर हम लोग horizontal force of ten newton apply करने वाले हैं, है ना। और अपने को सारी जानकारी यहाँ पर दे दी गई है सवाल की, और अपने को निकालना है तीनों के एक्सेलरेशन उस केस में कितने कितने आएंगे। तो बच्चों देखने में थोड़ा डरावना जरूर लग रहा है ये सवाल, पर उतना डरावना है नहीं। जो तरीका मैंने आपको सिखाया है अगर आप उसको बिंदास अप्लाई करेंगे ना तो बड़े आराम से आपका जवाब आ जाएगा। देखिए सबसे पहले केस में हमसे क्या पूछा गया कि टू के जी वाले ब्लॉक पर लगाना है टेन न्यूटन का फोर्स, और अपने को ये बोला गया कि टू और थ्री के बीच में म्यू वन जीरो पॉइंट टू है, थ्री और सेवन के बीच में फ्रिक्शन कोएफिशिएंट जीरो पॉइंट थ्री है, और सेवन और ग्राउंड के बीच में कोई भी फ्रिक्शन नहीं है, ठीक है। तो बच्चों इस सवाल में देखिए टू के जी वाले ब्लॉक पर तो डायरेक्टली टेन न्यूटन का फोर्स लग रहा है, है ना। अब अपने को बेसिकली सोचना होगा कि क्या थ्री और सेवन इस टू के जी का साथ निभा पाएंगे। तो इसके लिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं ये मान करके कि ये पूरा का पूरा क्या है, एक सिस्टम है, है ना। और इस सिस्टम पर हम लोग देख पा रहे हैं कि कितना एक्सटर्नल फोर्स लग रहा है, टेन न्यूटन का, है ना। तो मैं ऐसे दिखा देता हूं कि ये टेन टू ट्वेल्व है ना, तो ये बेसिकली ट्वेल्व के जी का ब्लॉक बन गया जिस पर आगे की तरफ फोर्स लग रहा है टेन न्यूटन, है ना। और एक्सेलरेशन इसका कितना हो जाएगा, टेन अपॉन ट्वेल्व, मतलब कि five by six metre per second square. तो ये मैंने चुन लिया। अब देखते हैं कि क्या ये सारे के सारे इस एक्सेलरेशन से बढ़ सकते हैं, क्योंकि फ्रिक्शन तो यही चाहेगा कि ये तीनों साथ में जाएं।
अब एक और चीज बच्चों हम लोग निकाल करके यहाँ रख देते हैं क्योंकि बार बार अपने को जरूरत पड़ेगी, वो है एफ टू थ्री की मैक्सिमम वैल्यू। मतलब टू और थ्री के बीच में जो फ्रिक्शन है उसकी मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो सकती है, तो वो हो सकती है म्यू जो कि 0.2 है मल्टीप्लाइड बाय यहाँ पर का नॉर्मल रिएक्शन कितना होगा, 20 होगा, है ना। तो यहाँ लिख देते हैं 20, तो ये बेसिकली कितना आ गया, ये आ गया 4 न्यूटन। इसी तरीके से एफ थ्री और सेवन है ना, इसके थ्री और सेवन ब्लॉक के बीच में जो फ्रिक्शन है उसकी मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो सकती है, वो हो सकती है म्यू मल्टीप्लाइड बाय, अब इस जगह का एन देखेंगे तो यहाँ पर एन कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा 50, है ना, क्योंकि 3 और 2 टोटल 5 केजी का ब्लॉक यहाँ पर प्रेस कर रहा है, तो ये हो जाएगा बेसिकली 50। तो टोटल करने पर ये कितना आएगा, ये आएगा 15 न्यूटन। तो हम लोगों ने ये निकाल लिया कि 2 और 3 के बीच में मैक्सिमम फ्रिक्शन कितना एक्ट कर सकता है, और ये भी निकाल लिया कि 3 और 7 के बीच में मैक्सिमम फ्रिक्शन कितना एक्ट कर सकता है। अब बच्चों हम लोग एक काम करते हैं, 2 केजी वाले ब्लॉक को देखते हैं ना। 2 केजी वाले ब्लॉक पर आगे की तरफ फोर्स लग रहा है 10 न्यूटन, और अब ये सोचिए कि 2 केजी की ही जिम्मेदारी है कि वो 3 केजी को आगे ले जाए, है ना। तो 2 केजी बेसिकली 3 केजी पर आगे की तरफ फ्रिक्शन लगाएगा, तो 2 अगर 3 पर आगे लगाएगा फ्रिक्शन तो बदले में 3 वाला जो है वो 2 पर पीछे की तरफ फ्रिक्शन लगाएगा। तो let us से कि इस पर कुछ फ्रिक्शनल फोर्स एक्ट कर रहा है ना, let us से कि ये एफ है। तो अब देखिए यहां पर जो फ्रिक्शनल फोर्स एक्ट कर रहा है और ये जो 10 आगे की तरफ एक्ट कर रहा है, इन दोनों की वजह से इसका नेट एक्सेलरेशन हम लोगों ने कितना माना कि आना चाहिए, फाइव बाय सिक्स। तो क्या लिख देंगे, 10 minus F is equal to two into five by six. Clear है बात? तो यहां से देखिए एफ की वैल्यू कितनी आ जा रही है, ये आ जा रही है 10 माइनस टेन बाई सिक्स, है ना। तो ये कितना हो जाएगा, तो ये बेसिकली हो जाएगा fifty upon six newton. Clear है ये बात? तो जैसा हम लोगों ने सोचा था अगर वैसा हो रहा हो तो हमारे को ये समझ में आ रहा है कि 2 केजी वाले ब्लॉक पर लेफ्ट की तरफ फ्रिक्शन एक्ट कितना करेगा, वो करेगा फिफ्टी अपॉन सिक्स न्यूटन। लेकिन बच्चों फिफ्टी अपॉन सिक्स न्यूटन जो है वो तो 4 को एक्सीड कर रहा है, मतलब इतना फोर्स तो यहाँ अवेलेबल ही नहीं है फ्रिक्शन का। तो इसका मतलब ये कंफर्म हो गया कि यहां पर क्या होगी, स्लिपिंग होगी, है ना। तो ये कंफर्म हम लोगों ने कर लिया कि 2 और 3 ये दोनों साथ में तो नहीं जा सकते हैं, यहां पर डेफिनेटली क्या होगी, स्लिपिंग होगी। तो अभी तक कहानी काफी क्लियर हो चुकी है। हमारे को ये समझ में आ गया कि 2 और 3 के बीच में स्लिपिंग हो रही है, है ना। मतलब यहां पर कौन सा फ्रिक्शन एक्ट कर रहा है, काइनेटिक फ्रिक्शन। क्लियर है ये बात? तो चलिए पहले तो ये देखते हैं कि 2 केजी वाले ब्लॉक का एक्सेलरेशन कितना आएगा, है ना।
इस पर आगे की तरफ फोर्स लग रहा है कितना, 10 न्यूटन। पीछे की तरफ कितना फोर्स लग रहा है, वो काइनेटिक फ्रिक्शन लग रहा है और उसकी वैल्यू कितनी है, 4 न्यूटन, है ना। तो इसका मतलब ये हो गया कि इस पर नेट फोर्स कितना लग रहा है, आगे की तरफ 6 न्यूटन, और मास कितना है इसका, 2 केजी। तो इसका acceleration, acceleration of 2 KG block कितना आ जाएगा, six upon two which is equal to 3 metre per second square. अब बच्चों हम लोग ऑब्जर्व करते हैं 3 और 7 को और ये चेक करते हैं कि क्या ये दोनों साथ में जा सकते हैं। तो हमारे को ये पता चल गया था कि 2 केजी और 3 के बीच, 3 केजी के बीच में 4 न्यूटन का फ्रिक्शन फोर्स एक्ट कर रहा है। तो बेसिकली 3 केजी को ये आगे ले जाना चाह रहा है, कितने फोर्स से, 4 न्यूटन से, है ना। तो अब देखिए यहां पर ये 2 ब्लॉक जैसा सवाल हो गया। हम लोग ये मान लेते हैं, जैसे हम लोग पहले किया करते थे, कि इस पूरे को मान लेते हैं कि ये एक सिस्टम है, है ना। तो अगर सिस्टम है तो इस पर एक्सटर्नल फोर्स कितना लग रहा है, इस पर एक्सटर्नल फोर्स लग रहा है 4, और इसको किससे डिवाइड कर देंगे, टोटल मास से, जो कि कितना आ जाएगा 10। तो एक्सेलरेशन इस पूरे का कितना होना चाहिए, 4 अपॉन टेन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, अगर ये दोनों साथ में जा रहे हैं। अब देखिए 7 केजी वाला क्या इस एक्सेलरेशन को अटेन कर सकता है? आइए सोचते हैं। 7 केजी वाले पर मैक्सिमम फ्रिक्शन कितना लग सकता है, 15 न्यूटन, है ना। तो इसका जो मैक्सिमम एक्सेलरेशन पॉसिबल है वो तो 2 को एक्सीड कर रहा है, क्योंकि 15 upon seven is even more than 2 metre per second square. लेकिन यहां पर एक्सेलरेशन की रिक्वायरमेंट कितनी है, सिर्फ 0.4 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर की। तो उतना तो ये 7 केजी का ब्लॉक इजीली अटेन कर ही सकता है ना। इसका मतलब ये बात कंफर्म हो गई कि 3 और 7 केजी के ब्लॉक साथ में जाएंगे, क्योंकि 7 केजी का ब्लॉक जो है वो 0.4 metre per second square acceleration attain कर सकता है। क्लियर है ये बात? तो हमारा जवाब क्या हो जाएगा, acceleration of 3 is equal to acceleration of 7 is equal to 0.4 metre per second square. और हमने ये निकाल ही लिया था कि acceleration of 2 KG block है ना, acceleration of 2 KG block वो कितना आ गया था, वो आइए देखते हैं कि कितना आ गया था। वो आ गया था 10 माइनस सिक्स, है ना, ten minus, sorry, ten minus four which was equal to six, और six upon two which is equal to three, तो 3 metre per second square. Clear है ये बात? तो ये आ गया बच्चों हमारे पहले पार्ट का जवाब। तो बच्चों अब आ जाते हैं हम लोग सवाल के सेकेंड पार्ट में, जिसमें हमसे क्या बोला गया है कि इस बार 10 न्यूटन का फोर्स किस पे लग रहा है, 3 केजी वाले ब्लॉक पर। अगेन हम लोग वही चीज अज्यूम करेंगे ना कि पूरे को सिस्टम मान लेते हैं, तो एक्सटर्नल फोर्स हो जाएगा 10, टोटल मास हो जाएगा 12, तो अगेन एक्सेलरेशन हम लोगों ने कितना मान लिया, five by six metre per second square. Clear है ये बात?
तो अब बच्चों सोचते हैं कि क्या टू केजी का जो ब्लॉक है है ना, वो क्या five by six metre per second square acceleration attain कर सकता है? तो देखिए ये जो टू केजी का ब्लॉक है, इस पर मैक्सिमम फ्रिक्शन है ना, जो इसको आगे ले जाना चाहिए। थ्री केजी वाले ब्लॉक को अगर आगे खींच रहे हैं तो थ्री केजी वाला ब्लॉक यही चाहेगा कि टू केजी वाला ब्लॉक भी आगे जाए, है ना, और साथ ही साथ वो ये भी चाहेगा कि सेवन केजी वाला ब्लॉक भी आगे जाए। तो थ्री केजी वाला ब्लॉक बेसिकली टू और सेवन दोनों पर ही आगे की तरफ फ्रिक्शनल फोर्स लगाएगा। तो टू केजी वाले ब्लॉक को देखें तो उस पर फ्रिक्शनल फोर्स आगे लगेगा और हम लोग चाहते हैं कि एक्सेलरेशन फाइव बाई सिक्स आए, तो कितने फोर्स की रिक्वायरमेंट है, two into five by six, तो ये हो गया फाइव बाई थ्री न्यूटन। तो ये जो फोर्स है ये फोर न्यूटन से तो कम ही है, है ना, मतलब कि अवेलेबिलिटी फोर न्यूटन की है यहाँ पर और रिक्वायर्ड फोर्स है five by three newton such that two और थ्री साथ में चले, तो इतना तो अवेलेबल है ही। इसका मतलब ये कंफर्म हो गया बच्चों कि acceleration of two will be equal to acceleration of three. अब देखते हैं बच्चों कि क्या सेवन केजी का जो ब्लॉक है, है ना, ये जो सेवन केजी का ब्लॉक है, क्या ये five by six metre per second square acceleration से जा सकता है? तो हम लोग ये देख रहे हैं कि अगर इसको five by six metre per second square acceleration चाहिए तो इसके पास मास कितना है सेवन और एक्सेलरेशन कितना हम लोग कह रहे हैं फाइव बाई सिक्स, तो ये कितना हो गया thirty five by six newton. इतने फोर्स की रिक्वायरमेंट है जो कि लगभग लगभग कितनी आ रही है, सेवन से तो कम ही आ रही है, सिक्स पॉइंट समथिंग आ रही है ना। लेकिन अवेलेबल फ्रिक्शन यहाँ पर फिफ्टीन न्यूटन है, इसका मतलब सेवन केजी वाला ब्लॉक तो बड़े आराम से इतने फ्रिक्शन का इस्तेमाल करके, है ना, साथ में चल सकता है थ्री केजी के। इसका मतलब इस बार क्या हो गया, acceleration of two is equal to acceleration of three is equal to acceleration of seven, और ये तीनों ही कितने के बराबर है, five by six metre per second square. मतलब जो हमारा अजम्पशन था कि तीनों साथ में जाएंगे वो बिल्कुल सही बैठा है इस बार। अब बच्चों आ जाते हैं सवाल के तीसरे पार्ट में, सी पार्ट में, जिसमें हमसे बोला गया कि इस बार सेवन केजी पे टेन न्यूटन का फोर्स लगाइए, ठीक है। तो बच्चों अगेन हम लोग वही काम करेंगे, पूरे को सिस्टम मान लेंगे, एक्सेलरेशन हम लोग चाह रहे हैं कि five by six metre per second square आ जाए जिससे तीनों साथ में जाए। अब बारी बारी से चेक करते हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं कि कोई कॉन्टैक्ट, मतलब कि स्लाइडिंग हो जाए कहीं पर, है ना, कहीं पर दोनों एक दूसरे के साथ रिलेटिव स्लिपिंग कर दे। तो टू केजी वाले ब्लॉक को देखते हैं, है ना, उस पर फ्रिक्शन कैसा लगेगा, आगे की तरफ लगेगा, है ना, और फ्रिक्शन की डिमांड कितनी आ गई अगर five by six metre per second square से जाना है तो, तो फ्रिक्शन की डिमांड आ गई मास इंटू एक्सेलरेशन, है ना, तो ये आ गया फाइव बाई थ्री, जो कि ऑब्वियसली क्या है, लेस देन फोर है। इसका मतलब कि अवेलेबल फ्रिक्शन तो फोर है और रिक्वायर्ड फ्रिक्शन फाइव बाई थ्री है, तो इसका मतलब ये तो टू के जी वाला ब्लॉक तो जा सकता है, है ना।
अब ये भी चेक कर लेते हैं कि क्या 3 केजी और 7 केजी के बीच में, है ना, कोई स्लिपिंग तो नहीं हो रही है। क्या 3 केजी का जो ब्लॉक है ये इतने, है ना, इतने एक्सेलरेशन से जा सकता है? तो आप ऐसे सोचिए बच्चों कि मैं क्या करने वाला हूं अभी, 2 और 3 दोनों को एक सिस्टम मान ले रहा हूं, है ना, 5 केजी का ब्लॉक मान ले रहा हूं। अब मैं चाहता हूं कि इसका एक्सेलरेशन कितना है, इसका एक्सेलरेशन है five by six metre per second square, है ना। ऐसा मैं क्यों मान पा रहा हूं, क्योंकि 2 और 3 ये दोनों तो पक्की बात है कि चिपक के चल सकते हैं। तो 3 केजी का जो ब्लॉक है और 2 केजी का ब्लॉक है, इसको मैंने कंबाइन कर दिया, 5 केजी का बना दिया। अब मैं चाह रहा हूं कि इसका एक्सेलरेशन फाइव बाई सिक्स आए, तो यहां पर जो फ्रिक्शनल की रिक्वायरमेंट है वो कितनी होगी, five into five by six, जो कि कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव बाई सिक्स न्यूटन, जो कि 4 पॉइंट समथिंग आ रहा है, है ना। और लेकिन इस जगह पर जो अवेलेबल फ्रिक्शन है वो कितना है, वो तो 15 न्यूटन है। तो अवेलेबल जो मैक्सिमम फ्रिक्शन है वो 15 न्यूटन है और डिमांड जो है वो लगभग 4 न्यूटन के अराउंड की आ रही है। तो इसका मतलब तो ये हो गया कि भाई यहां पर भी कॉन्टैक्ट ब्रेक नहीं होगा और तीनों साथ में जा सकते हैं किस एक्सेलरेशन से, five by six metre per second square के एक्सेलरेशन से। तो हमारे सी पार्ट का जवाब क्या हो जाएगा कि तीनों साथ में जाएंगे with an acceleration five by six metre per second square से। चलिए बच्चों, तो let's have a look at this beautiful problem from Irodov. The question says a plank of mass m1 with a bar of mass m2 placed on it lies on a smooth horizontal plane. A horizontal force growing with time t as capital F is equal to AT, where A is a constant, is applied to the bar. Find how the accelerations of the plank W1 and the bar W2 depend on t if the coefficient of friction between the plank and the bar is equal to K. Draw the approximate plots of these dependencies. तो बेसिकली बच्चों सवाल ये है कि वी हैव अ प्लैंक जिसका मास m1 है और उसके ऊपर क्या रखा है, एक बार रखा है जिसका मास m2 है, and there is a horizontal force जो कि वेरिएबल है, है ना, टाइम के साथ वो फोर्स लगातार बढ़ता जा रहा है, जिसे हम लोग किस पे अप्लाई कर रहे हैं, जिसे हम लोग अप्लाई कर रहे हैं m2 मास के बार के ऊपर। अब अपने को क्या बताना है, W1 और W2, मतलब कि accelerations of the plank and the bar as functions of time. तो चलिए सोचते हैं कैसे किया जाए इसे। देखिए बच्चों, अपने को ये दिया हुआ है कि यहां पर जो कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है वो कितना है, वो K है, और जो फ्लोर है ना वो स्मूथ है, मतलब कि ये जो नीचे जो हमारे पास प्लैंक है, प्लैंक और ग्राउंड के बीच में कोई भी फ्रिक्शन नहीं है, ठीक है। तो अब आप सोचिए कि जब t बराबर जीरो था तब कोई फोर्स नहीं लग रहा था, तो m2 और m1 आराम से रुके हुए थे।
अब जैसे ही फोर्स लगना चालू हुआ तो m2 जो है उसकी टेंडेंसी क्या हो गई आगे जाने की, लेकिन चूंकि फ्रिक्शन है m2 और m1 के बीच में, तो क्या होगा? तो भाई ऐसा होगा कि m2 कोशिश ये करेगा कि वो m1 को अपने साथ आगे लेकर के जाए, है ना, क्योंकि फ्रिक्शन यही चाहता है कि m1 और m2 के बीच में क्या ना हो, रिलेटिव स्लिपिंग ना हो, है ना। तो हम लोग ये समझ पा रहे हैं कि चूंकि फ्रिक्शन है यहां पर, तो वो क्या कोशिश करेगा कि m1 जो है वो m2 के साथ आगे जाए, ठीक है। बच्चों हम लोग देख पा रहे हैं कि कैपिटल F तो समय के साथ बढ़ रहा है, लेकिन स्मॉल m1 के ऊपर जो लगने वाला फोर्स है, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन, उसकी लिमिटेशन है। F बराबर AT जो है वो तो कितना भी बढ़ सकता है टाइम के साथ, लेकिन जो फ्रिक्शनल फोर्स है वो स्टैटिक था, है ना। शुरुआत में तो फ्रिक्शन नहीं लग रहा था t बराबर जीरो पर, फिर धीरे धीरे फ्रिक्शन जो है वो लगना चालू हो गया, और क्या था नेचर उसका, स्टैटिक, है ना, जो कि सेल्फ एडजस्टिंग इन नेचर होता है। तो फ्रिक्शन जो है वो धीरे धीरे बढ़ता गया, बढ़ता गया, बढ़ता गया। लेकिन हम लोग ये जानते हैं कि m1 का अगर मैं फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊं तो इस पर जो F max है, है ना, जो मैक्सिमम फोर्स इस पर लग सकता है वो कितना होगा, वो होगा म्यू जो कि K है यहां पर इंटू नॉर्मल। अब इस जगह का नॉर्मल कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा m2 into g। Clear है बात? तो मैक्सिमम फोर्स है ना जो m1 पर लग सकता है हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में, वो कितना है, K m2 g। इसका मतलब a max है ना, मैक्सिमम एक्सेलरेशन ऑफ m1, वो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा K m2 g upon m1। Clear है ये बात? तो हमें ये समझ में आ रहा है कि शुरुआत में एक्सेलरेशन जीरो है, अब एक्सेलरेशन बढ़ते बढ़ते जब इतना हो जाएगा उस समय तक m1 और m2 साथ में जाएंगे, लेकिन उसके बाद m1 बोलेगा कि मेरा एक्सेलरेशन और नहीं बढ़ सकता है, मैं इतने ही एक्सेलरेशन के साथ आगे जाता जाऊंगा और m2 का एक्सेलरेशन विथ टाइम बढ़ता चला जाएगा। क्लियर है ये बात? तो चलिए सोचते हैं इसके बारे में। अब बच्चों ये निकालते हैं कि आखिर ये जो एक्सेलरेशन है, है ना, जो m1 का मैक्सिमम एक्सेलरेशन है, वो इस सिस्टम का एक्सेलरेशन कब बना। तो बेसिकली पूरे के पूरे सिस्टम को अगर मैं एक साथ देखूं, क्योंकि मैं उस समय तक पूरे के पूरे को एक साथ देख सकता हूं क्योंकि दोनों साथ में चिपक करके जा रहे थे, वो तो जब एक्सेलरेशन इससे एक्सीड करेगा, K M two G upon M one से एक्सीड करेगा, तब देयर विल बी स्लिपिंग, है ना। उसके पहले तो दोनों चिपक करके चल रहे थे। तो मैं क्या बोल दूंगा कि उस समय तक एक्सटर्नल फोर्स पूरे सिस्टम पर कितना लग रहा है, 80, और उसको डिवाइड कर देंगे अगर मास से, which is M one plus M two, तो वो कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा K M two G upon M one. तो यहां से जो टाइम आएगा टी, वो क्या होगा, वो, वो वाला वक्त होगा जब m1 और m2 के बीच में स्लिपिंग अब होना चालू होने ही वाला है, ठीक है।
तो लेटर से बस बच्चों उस टाइम को मैं टी नॉट कह दे रहा हूं। तो यहां से टी नॉट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टी नॉट आप देखिए आ जाएगा K M two into M one plus M two into G whole divided by A M one. तो इस टाइम पर बच्चों क्या होने वाला है, इस टाइम पर ये दोनों आखिरी बार चिपक करके चलेंगे। इसके अगले ही मोमेंट पर क्या होगा, स्लिपिंग चालू हो जाएगी। तो बच्चों इस टाइम के बाद क्या होगा कि जो m1 है उसका एक्सेलरेशन तो कांस्टेंट हो जाएगा, क्योंकि उस पर लगातार मतलब हर समय कितना फोर्स लगेगा, काइनेटिक फ्रिक्शन ही फोर्स लगेगा, है ना। काइनेटिक फ्रिक्शन जो है उसकी वैल्यू तो कांस्टेंट है, वो कितनी हो जाएगी के एम टू जी, जो हमने यहाँ पर एज्यूम करा था। तो ये जो फ्रिक्शन है लगातार उस पर इतना ही फोर्स अगर एक्ट करेगा तो उसका एक्सेलरेशन क्या रहेगा, इतना मेंटेन्ड रहेगा, ठीक है। तो टी नॉट टाइम के बाद, ध्यान से सुनिएगा बच्चों, टी नॉट टाइम के बाद m1 का एक्सेलरेशन और चेंज नहीं करेगा। Now let us talk about m2। मैं क्या करता हूं बच्चों, m2 का फ्री बॉडी डायग्राम बनाता हूं। किसी टी टाइम पर मान लेते हैं कि उस पर फोर्स कितना लगेगा, वो तो दिया हुआ है अपने को 80 लगेगा। अब जो है मैं बात कर रहा हूं ऐसे टाइम की, है ना, जो टी नॉट से ज्यादा हो, है ना, for t greater than T naught की मैं बात कर रहा हूं। तो फ्रिक्शन तो कांस्टेंट है, कितना लगेगा इस पर फ्रिक्शन पीछे की तरफ, वो लगेगा K into M two into G. Clear है ये बात? तो इसका एक्सेलरेशन है ना, एक्सेलरेशन, इसके एक्सेलरेशन को मैं W2 बोल देता हूं। तो W2 कितना हो जाएगा, नेट फोर्स अपॉन मास, मतलब कि 80 minus K M two G upon mass इसका है m2। तो बेसिकली इसका एक्सेलरेशन W2 कितना आ गया, वो आ जाएगा 80 upon M two minus K into G. तो अब बच्चों सोचते हैं कि ये ग्राफ भी ग्राफिकली बेसिकली हम लोग कैसे ये सारे एक्सेलरेशंस को शो करें, ठीक है। एक आइडिया मैं लगाता हूं पहले तो। सबसे पहले मुझे ये पता है कि t बराबर जीरो पर दोनों का एक्सेलरेशन जीरो है। धीरे धीरे दोनों का एक्सेलरेशन बढ़ता गया, बढ़ता गया, बढ़ता गया और वो मैक्सिमम हो गया, सॉरी m1 का एक्सेलरेशन मैक्सिमम हो गया कब, टी नॉट टाइम पर, है ना। और उसके बाद m1 का एक्सेलरेशन कांस्टेंट हो गया, लेकिन m2 का एक्सेलरेशन जो है वो वक्त के साथ क्या होता जा रहा है, आप देखिए बढ़ता ही जा रहा है, क्योंकि जैसे जैसे t बढ़ेगा w2 की वैल्यू लगातार बढ़ती ही जाएगी। और अगर एक काम करें बच्चों कि t less than T naught की बात अगर करें, है ना, तो उस समय मेरे को पता है कि पूरे सिस्टम का एक्सेलरेशन जो है वो क्या होगा, वो हो जाएगा टोटल फोर्स अपॉन मास, है ना। तो हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पर W1 will be equal to W2 और वो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा 80 upon M one plus M two. तो बेसिकली हमारे पास W1 equal to W2 आ रहा है कितना, 80 upon M one plus M two. ये कब की बात है, t less than T naught की, और t greater than T naught की बात हम लोगों ने यहां पर देख ली, है ना। ये बात थी t greater than T naught की।
तो बच्चों ये होगा हमारा फाइनल आंसर और यही होगा हमारा फाइनल ग्राफ। मैंने सारी चीजें जो आपको बताई वो यहाँ पर मैंने लगा दी है। जैसे पहले बात करते हैं t less than T naught की, तो W1 और W2 क्या रहेंगे, सेम रहेंगे ना। तो ये W1 का ग्राफ कह लीजिए यहाँ से यहाँ तक का, या फिर आप कह लीजिए W2 का ग्राफ, बात एक ही है। क्लियर है ये बात? तो ये है ग्राफ W1 और W2 का बिफोर टी नॉट टाइम। और उस समय देखिए कि ग्राफ कैसा आना चाहिए था, इक्वेशन थी A T upon M one plus M two. तो मतलब कि यहाँ पर जो है अपने को दिख रहा है कि स्लोप कैसा है, A upon M one plus M two. तो अगर आप यहाँ पर इससे बोल रहे हैं थीटा वन, तो tan थीटा वन की वैल्यू कितनी है, A upon M one plus M two. और टी बराबर जीरो पर डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू दोनों ही जीरो होंगे, इसीलिए ग्राफ जो है वो बिल्कुल ओरिजिन से स्टार्ट हो रहा है। अब बात करते हैं बच्चों t greater than T naught की। डब्ल्यू वन तो फिक्स हो गया है ना, इससे ज्यादा तो वो नहीं बढ़ रहा है। तो डब्ल्यू वन की वैल्यू बेसिकली कितनी है, K M two G upon M one. तो यहां पर जो ये वैल्यू है ये कितनी है, K M two G upon M one, है ना। ये डब्ल्यू वन की वैल्यू मैक्सिमम है और ये फिक्स हो गई है। लेकिन डब्ल्यू टू की बात करिए तो वो तो A T upon M two minus K G आ रहा है, है ना। तो जैसे टाइम बढ़ रहा है वैसे वैसे डब्ल्यू टू भी बढ़ता जा रहा है। और इस बार टी बराबर जीरो पर डब्ल्यू टू की वैल्यू देखिए, अगर मतलब इस इक्वेशन के हिसाब से अगर देखें तो टी बराबर जीरो भरने पर डब्ल्यू टू की वैल्यू नेगेटिव आनी चाहिए, है ना। तो बेसिकली अगर मैं ग्राफ बनाने की सोचूं तो वाई इंटरसेप्ट इसका माइनस के जी आएगा। तो यहां से लेकर के यहां तक की जो लेंथ है वो बेसिकली के जी है, है ना, तभी तो ये वाई इंटरसेप्ट माइनस के जी आ रहा है, ठीक है। और इसका स्लोप कैसा है, ए अपॉन एम टू, मतलब कि अगर मैं यहां पर थीटा टू बोल दूं तो tan थीटा टू की वैल्यू कितनी है, ए अपॉन एम टू। तो आप देखिए कि स्लोप को कंपेयर करें अगर, तो पहले था A upon M one plus M two, अब हो गया ए अपॉन एम टू। तो ऑब्वियस है कि डिनोमिनेटर छोटा हो गया, डिनोमिनेटर छोटा हो गया तो ओवरऑल फ्रैक्शन बड़ा हो गया। अब तो अगर इसका मतलब स्लोप ज्यादा हो गया, और स्लोप ज्यादा होने का मतलब कि एंगल भी यहाँ पर ज्यादा हो गया, इसीलिए यहाँ पर देख, देख पा रहे हैं आप कि थीटा वन छोटा है as compare to theta two. तो ये है बच्चों हमारा फाइनल आंसर। ऑलराइट, तो आई होप बच्चों कि आपको आज का लेक्चर अच्छे से समझ में आया होगा। इन केस अगर आपको कोई डाउट आता है तो अच्छे से वीडियो को रिवाइज करिए और मेरे से पूछिए, है ना। बाकी होमवर्क टाइम पर करते रहेंगे तो आपके सारे डाउट्स क्लियर होते रहेंगे। ठीक है बच्चों, टेक केयर, बाय बाय।